हिंदो पंचान के अनुसार मार्गशीर शमास के कृष्ण की अस्चमी तिती को काल भैरव जैनती मनाई जाती है धर्म ग्रंथों के अनुसार इसी दिन भगवान काल भैरव का अफ्तरण हुआ था शास्त्रों में काल भैरव भगवान को शिवजी का रौद्र स्वरूप बताया गया है भक्तों के लिए काल भैरव दयालू कल्यान करने वाले और श्वीग्रही प्रसन होने वाले देव माने जवाते हैं लेकिन अनैतिक कार करने वालों के लिए यह दंग नायक है रोग दोश और अकाल म्रत्यू के भाई से मुक्ति के लिए काशी के कोतवाल कहेचवाने वाले काल भैरव का पूजन मंगलवार को भैरव अस्चमी पर किया गया इस अवसर पर इंदाव श्वहर के भैरव मंदिरों में रोग दोश से मुक्ति की काम ना की गई कही फलो के रस से अभिशेक हुआ तो कही गुलाब, गेंदा और मुग्रे सहत विभन किस्म के फूलों से दरबार सजा बत्तो ने भैरव बाबा को श्रीफल अर्पित कर इमर्ती का भोग लगाया कही जगाए चपपन भोग भी आर्पित किये गए तो कही पर चपपन प्रकार के विदेशी मदिराओं का भोग भी लगाया गया इंद और के किला मैदान रोडस्थित प्राचीन मैंशापून काल भेराओं मंदिर में अस्चमी पर अस्ट प्रहर की आठ आर्थी की गई बताया कि सुभा भगवान का शुरिंगार कर फूल बंगली में विराज़ित किया गया भक्तों ने हवन भी किया इस दोरान 800 किलो में ठाई का भोग लगाया गया जिसे भक्तों में बाता गया किर बताई में एड़तागbayर कि भक्तों फिसे खिरो कि भक्तों में ने दोराखेबा भर भक्तों में पर र Зन कोंचमी कि यह स्री मंशाय पुन काल भेरों मंदीर किके महि frightening की मन दिएा सुम्हाय. देृसिएवamba में कियो दोरों महिए किया म्दान चेह मैं तूक्र रही साकी स्रएब कbies सुम्हाय एक कर विद्वे करें। वो बाबा सभी की पूरी करते हैं और यह जो आज का कारिक्रा में भेरो जयनती भेरो कटट उस्ता हुए आज यहाँ पर हम दोंदान से मना रहे हैं आज यहाँ पर हमारे गुरु सुनिल सास्तिरीजी ने काफी पहले से परंपरा शुरू की ती चपन भोग का आयोजन है महारती साथ बजे और सुबह से अश्ट पहर के आठ आरतिया सुबह पांच बजे से लेके रात में बारा बजे सहन आरती तक अभी हो चुकी अब पुलिस ब्रेंड द्वारा ही होता है यहाँ पर विदेशी मदीरा का विशे सुन का भोग लगाते हैं तो मदीरा का चपन परकार की मदीरा भी चपन भोग में लगाई जाती है हाई मैं हूँ दिपिका सिंग और आप देख रहे हैं एच्डी नियूज हाई मैं हूँ विंदू दारा सिंग और आप देख रहे हैं एच्डी नियूज हाई